नमस्कार, मैं Kailash Sharma, motor vehicle inspector. Road safety and motor vehicle regulation से रिलेवेंट आज आपके सामने नया टॉपिक में लेकर आया हूँ, BH series part 2। उससे पहले कि अपन टॉपिक स्टार्ट करें, अगर पूर्व के मेरे वीडियो आपको पसंद आए हैं और मेरे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा दें, जिससे इससे संबंधित कोई भी जो नया वीडियो होगा, अपडेट्स होगा, तुरंत आपको मिल सके। तो अपन स्टार्ट करते हैं BH series part 2। जैसे कि मैंने पूर्व में एक BH series का वीडियो बनाया था, ठीक ना, उस वीडियो के अंदर मैंने डिटेल से BH series कैसे लेते हैं, टैक्स क्या होता है, पूरा कंप्लीट डिटेल से मैंने बताया था और लोगों ने बहुत पसंद भी किया। और उसके उनमें से बहुत सी मेरे पास क्वेरीज भी आई कि भाई जो old vehicle है, old vehicle के केस में BH series नंबर ले सकते हैं या नहीं ले सकते हैं, या उसके टैक्स का क्या होगा, कि उसके बारे में बहुत सारी क्वेरीज आई थी। तो उसी के संबंध में यह एक BH series part 2 में मैंने नया वीडियो बनाया है। इसके अंदर भारत सरकार ने 4 दिसंबर 2022 को एक नया Notification जारी किया है। Notification जारी करके जो old vehicle है, ओल्ड रजिस्टर्ड व्हीकल है, उनके बारे में और कुछ अमेंडमेंट जो पूर्व में Notification जारी किया था उसके बारे में कुछ अमेंडमेंट किया है। वो क्या अमेंडमेंट है वो अपन देखते हैं। सबसे पहला अमेंडमेंट है एलिजिबिलिटी के बारे में। जैसा कि मैंने जो पूर्व का वीडियो था उसमें मैंने बताया था कि जो एलिजिबिलिटी है इसके लिए एक तो दो, दो एलिजिबिलिटी दे रखी थी, एक तो गवर्नमेंट एम्प्लॉय और एक प्राइवेट सेक्टर के एम्प्लॉय। गवर्नमेंट एम्प्लॉय सेक्टर के गवर्नमेंट सेक्टर के एम्प्लॉय के लिए उसका I card, identity card लगाना था और जो प्राइवेट सेक्टर एम्प्लॉय थे उसके लिए Form 60 लगाना था। अब इस नए Notification के अंदर आइडेंटिटी कार्ड के साथ साथ में गवर्नमेंट का सर्विस सर्टिफिकेट भी आप लगा सकते हैं, यानी कि दोनों ऑप्शन दे दिया, तो सीधा I card लगा सकते हैं, नहीं तो आपके सर्विस सर्टिफिकेट भी आप एनक्लोज कर सकते हैं। तथा जो प्राइवेट सेक्टर है, प्राइवेट सेक्टर के एम्प्लॉय है, उसमें Form 60 है, लेकिन Form 60 में कुछ अमेंडमेंट किया है, नया Form 60 ऐड किया है। जो नया Form 60 है, जो वर्किंग सर्टिफिकेट जिसे कहते हैं, वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर उसका लिंक दे रखा है, पीडीएफ लिंक दे रखा है, जहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये दो बड़े चेंज किए एलिजिबिलिटी में। तथा तीसरा जो चेंज किया है कि जो I card, जैसे गवर्नमेंट एम्प्लॉय या प्राइवेट सेक्टर या I card या सर्विस सर्टिफिकेट लगाए या Form 60 लगाए, जो डिक्लेरेशन सर्टिफिकेट होता है, इनका सबसे पहले रजिस्टरिंग अथॉरिटी द्वारा वेरिफिकेशन किया जाएगा कि भाई वो आपने सही लगाया है या नहीं, आप वास्तव में इसके लिए एलिजिबल है या नहीं। अगर आप वेरिफिकेशन के बाद सेटिस्फाई होने के बाद रजिस्टरिंग अथॉरिटी द्वारा आपको BH series नंबर दिए जाएंगे। ये दो बड़े चेंज इसमें किए हैं। अब आगे जो चेंज किया है, नेक्स्ट चेंज है ऑलरेडी रजिस्टर्ड व्हीकल में, यानी कि जो old vehicle है उसके बारे में चेंज किया है। ऑलरेडी रजिस्टर्ड व्हीकल में दो कंडीशन हो सकती है। पहला कि आपका व्हीकल ऑलरेडी BH series में रजिस्टर्ड है, ठीक है ना, मेरा व्हीकल है ऑलरेडी BH series में है, अगर मैं व्हीकल बेचता हूँ, ठीक है ना, पुराना व्हीकल, तो उसमें दो केस हो सकते हैं, या तो जो खरीदने वाला है वो BH series के लिए एलिजिबल है या वो BH series के लिए एलिजिबल नहीं है। तो पहला है कि वो नॉन BH series के लिए एलिजिबिलिटी का, अगर वो BH series के लिए एलिजिबल नहीं है वो पर्सन, तो उस केस के अंदर उस व्यक्ति को ट्रांसफर के समय उस पर नया रेगुलर जो सीरीज के नंबर है वह नंबर असाइन करने पड़ेंगे। उसके लिए उसको फॉर्म 27 होता है न्यू असाइनमेंट के लिए, फॉर्म 27 में उसको अप्लाई करना पड़ेगा। तथा जो उस स्टेट गवर्नमेंट का जिस जहाँ पे कि वो ट्रांसफर करा रहा है उस स्टेट गवर्नमेंट का जो टैक्स लाइबल है वो टैक्स भी वहां पे उसको देना पड़ेगा। तथा सेकंड कंडीशन हो गया, अगर वो जो व्हीकल जैसे मैंने बेचा है और वो अगला जो खरीदने वाला है, ठीक ना, परचेजर, अगर वो BH series के लिए एलिजिबल है तो उस केस के अंदर वो BH series के रेगुलर के अंदर ही उसका व्हीकल ट्रांसफर हो जाएगा और वो व्हीकल उसका अगले के नाम हो जाएगा और BH series as it is रह जाएगी। तो एक तो कंडीशन हुई। दूसरी कंडीशन ये हो सकती है कि already registered in regular series, अगर कोई व्हीकल है ऑलरेडी रजिस्टर्ड सीरीज यानी रेगुलर सीरीज में रजिस्टर्ड है और अगर वो वाहन, जैसे मैं हूं, आज मैं ऑलरेडी एक कोई व्हीकल है मेरे रेगुलर सीरीज में रजिस्टर्ड है और आज की तारीख में मैं अब BH series के लिए एलिजिबल हो गया हूं, तो उस केस के अंदर मुझे BH series में ले सकता हूं। ऑनर अगर एलिजिबल हो जाता है तो इस केस के अंदर आपको फॉर्म 27A होता है, ठीक है ना, नया फॉर्म ऐड किया है, फॉर्म 27A के अंदर आप BH series registration के लिए असाइन कराने के लिए आप अप्लाई कर सकते हो। फॉर्म 27A है, मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक में पीडीएफ दे रखा है, जहाँ पे भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। तथा उसके साथ में जो BH series का जो टैक्स मैंने जो पूर्व के वीडियो में बताया था कि वो जितना टैक्स होगा वो टैक्स भी साथ में आपको पे करना पड़ेगा, तो आप BH series में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो ये थी BH series के बारे में जो नए अमेंडमेंट थे उसके बारे में जानकारी। आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thank you. जय हिंद, जय भारत।